अगर आप लोगों ने भी RRB NTPC का फॉर्म डाला था, ठीक है, तो RRB N T RRB NTPC का सेकेंड फ़ेज़ का एग्जाम शेड्यूल आ चुका है, ठीक है। तो चलिए मैं इस एग्ज़ाम शेड्यूल को डिटेल में आप लोगों को बताता हूँ। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, second phase of exam schedule for C B T one, है ना। तो सेकेंड फ़ेज़ का सी बी टी वन का एग्ज़ाम शेड्यूल है ये। तो देखिए ये बोल रहा है the second phase of first stage computer based test यानी सी बी टी वन जो टेस्ट है ये कब से कब तक होगा, will be held from sixteen January to thirty January, ठीक है। तो सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस से तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक ये होगा सेकेंड फ़ेज़ का सी बी टी वन एग्ज़ाम। और इसमें कितना कैंडिडेट है, तो अप्रॉक्स ट्वेंटी सेवन लाख कैंडिडेट्स है इसमें। तो इसमें कितना कैंडिडेट अपियर हो रहे हैं, ट्वेंटी सेवन लाख यानी सत्ताईस लाख कैंडिडेट अपियर हो रहे हैं इस एग्जाम में, ठीक ना, सी बी टी वन एग्जाम में सेकेंड फ़ेज़ का। अब देखिए सेकेंड नंबर में है for the candidate scheduled in this phase the link for viewing the exam city and date and downloading of free travelling authority for S C S T candidates will be made available on all R R B website on और बिफोर छः जनवरी दो हज़ार इक्कीस। बोल रहा है कि जिस कैंडिडेट का एग्ज़ाम इस फेज में शेड्यूल है, है ना, यानी जिस कैंडिडेट का एग्ज़ाम इस फेज में होगा तो उन लोगों को, उन लोगों, वो लोग <clears throat> ठीक है, वो लोग क्या कर सकते हैं, अपना एग्ज़ाम सिटी और डेट ऑफ एग्ज़ाम, ठीक है, वो और जो लोग S C S T candidate है वो लोग अपना ट्रैवलिंग अथॉरिटी पास वो सारा कुछ देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं आरआरबी के साइट पे, आरआरबी के साइट पे जा कर के, है ना। वो कब, तो छः जनवरी या छः जनवरी से पहले, ठीक है, ठीक ना। तो जिस कैंडिडेट का एग्ज़ाम इस फेज में पड़ा हुआ है वो अपना एग्ज़ाम सिटी डेट डेट देख सकते हैं और जो S C S T candidate है वो अपना फ्री जो ट्रैवलिंग पास होता है वो छः जनवरी या छः जनवरी से पहले जो कि आरआरबी के वेबसाइट में आ जाएगा, वहाँ से जा कर के देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए पॉइंट नंबर थ्री है कि downloading of e call letters will start four days prior to the exam date mentioned in the exam city and date intimation link. अब देखिए इसमें बोल रहा है कि जो इंटीमेशन लिंक है एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट का, ठीक है, ठीक ना, तो उसमें जो इंटीमेशन लिंक में जो एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट जो मेंशन किया है, तो एग्जाम डेट के चार दिन पहले, ठीक ना, एग्जाम डेट के चार दिन पहले ई कॉल लेटर यानी कि एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट है point number four, necessary intimation is also being sent to all those candidates scheduled in the second phase to their email ID and mobile numbers given in the given in their online application. अब बोल रहा है कि जो जब आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म डाला था तो आप लोगों ने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाला था, तो सेकेंड फ़ेज़ से रिगार्डिंग जो भी इंटीमेशन है वो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे भेज दिया गया है। यानी कि जो डेट, एग्जाम सिटी वगैरह का जो लिंक होता है, है ना, इंटीमेशन लिंक, वो सारा कुछ यहाँ पे आप लोगों को ईमेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया है। अब देखिए पॉइंट नंबर फाइव है, the remaining candidate will be scheduled in subsequent phases. अब बोल रहा है कि सेकेंड फ़ेज़ के बाद, है ना, यानी सेकेंड फ़ेज़ में जिन लोगों का एग्जाम नहीं हो रहा है तो बचे हुए कैंडिडेट का अब क्या है, और जितना भी फ़ेज़ होगा उसमें वो लोगों का एग्जाम होगा। नेक्स्ट पॉइंट नंबर सिक्स बोल रहा है help desk. A help desk has already been provided on all RRB official website. बोल रहा है कि हेल्प डेस्क सारे आरआरबी का ऑफिशियल वेबसाइट पे पहले से प्रोवाइड किया गया है। Candidates are advised to use this help desk for seeking clarification. अगर आप लोगों को कोई क्लैरिफिकेशन या कुछ हेल्प चाहिए तो आप अपने आरआरबी के वेबसाइट पे जा करके वहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो ये था <clears throat> आरआरबी का एनटीपीसी का सेकेंड फ़ेज़ का सीबीटी वन का शेड्यूल, एग्ज़ाम शेड्यूल। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं इस तरह का अपडेट डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो thank you for watching my video, thank you.